Hi, ये एक इम्पॉर्टेंट वीडियो है, इसलिए इसे भी मैं RCL वाले वीडियो की तरह थोड़ा स्लो पेस में लेके जाऊंगा, क्योंकि इसमें भी मुझे कई चीज़ें समझानी है। अगर आप इसे डिटेल में समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। RCL वाले वीडियो में मैंने आपको ये बताया था कि किस तरीके से RCL का इस्तेमाल करके आप अमेरिका में अपने समय को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सटेंड कर सकते हैं, वो भी लीगल तरीके से। इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि फॉल सेमेस्टर और Spring Semester में क्या फ़र्क है, और अगर आप Spring Semester में एडमिशन लेते हैं तो आपको कौन कौन से बेनिफिट्स मिलते हैं। तो इस चीज़ को समझने के लिए सबसे पहले हम वही टाइम स्केल पर जाते हैं और टाइम पे समझते हैं कि टाइम पे कितना फ़र्क आता है, आपकी मास्टर डिग्री में कितना फ़र्क आता है अगर आप फॉल में एडमिशन लेते हैं या फिर आप स्प्रिंग में एडमिशन लेते हैं। इस चीज़ को समझाने के लिए मैं आपको अपने दो व्यूअर्स का एग्जाम्पल दूंगा, जो दोनों ही मेरे व्यूअर्स हैं। एक हैं अनिक दास, ठीक है, यह है बांग्लादेश से, और एक हैं सूरज पटेल, ये हैं मुंबई महाराष्ट्र से। इन दोनों को ही मास्टर डिग्री करने के लिए अमेरिका जाना है। अब दोनों ही इस बारे में सोच रहे हैं कि उन्हें फॉल में एडमिशन लेना चाहिए या स्प्रिंग में एडमिशन लेना चाहिए। अब अनिक दास और सूरज ये दोनों ही मेरे RCL वाले वीडियो को देख चुके हैं, तो ये अपना मन बना चुके हैं कि हम चाहे फॉल में एडमिशन लें चाहे स्प्रिंग में एडमिशन लें, लेकिन हम RCL का इस्तेमाल ज़रूर करेंगे। लेकिन अनिक से एक गलती हो गई, अनिक से गलती हो गई कि उन्होंने मेरा ये वाला वीडियो नहीं देखा, ठीक है। तो इसका क्या इम्पैक्ट पड़ता है अनिक पे, तो चलिए अपन ये समझते हैं। अनिक ने जाके एडमिशन ले लिया फॉल में, फॉल 2022 में अनिक ने एडमिशन ले लिया। और सूरज ने मेरा ये वाला वीडियो देखा था, इसलिए उन्होंने सोचा कि चलिए कि एक काम करते हैं, स्प्रिंग में एडमिशन लेते हैं और इस चीज़ को ट्राई करते हैं। तो सूरज ने एडमिशन लिया स्प्रिंग में, स्प्रिंग 2023 में सूरज ने एडमिशन लिया। अब इन दोनों के ही टाइम स्केल पे कितना फ़र्क आता है अपन देखते चलते हैं, ठीक है। फॉल, सबसे पहले बात करते हैं अनिक की। जब अनिक ने फॉल में एडमिशन लिया, यानी अनिक अमेरिका कब पहुंचे? अगस्त में। अगस्त में ये अमेरिका पहुंचे, अगस्त में। और स्प्रिंग में एडमिशन लिया तो सूरज ने, तो सूरज अमेरिका कब पहुंचे? सूरज अमेरिका पहुंचे जनवरी में, यानी ये जनवरी में अमेरिका पहुंच गए। चलिए अब ये देखते हैं कि ये लोग कब कब एग्जाम फेस करेंगे अपना। अनिक अपना पहला एग्जाम फेस करेंगे दिसंबर में। हालांकि इन्होंने RCL का इस्तेमाल किया है, इसलिए फर्स्ट सेमेस्टर में ये भी सिर्फ 3 क्रेडिट आवर्स कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट एग्जाम अनिक कब फेस करेंगे? वो करेंगे मई 2023 में। अब यहाँ पे इन्हें फुल टाइम स्टूडेंट बन के ही रहना पड़ेगा, जिसके लिए उन्हें 9 क्रेडिट आवर लेने पड़ेंगे, जैसा कि मैंने आपको RCL वाले वीडियो में बताया था, ठीक है। अब हर बार इन्हें 9 क्रेडिट आवर लेने हैं, क्योंकि RCL का इस्तेमाल इन्होंने सिर्फ एक बार किया है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है दिसंबर 2023, इसमें ये फिर 9 क्रेडिट our लेते हैं। फिर नेक्स्ट एग्ज़ाम वो देते हैं मई 2024 में और फिर ये 9 क्रेडिट our लेते हैं। तो इस तरीके से अनिक जो है अपनी पूरी डिग्री कंप्लीट करते हैं यहाँ पर आके। 30 क्रेडिट आवर्स की मास्टर डिग्री होती है, 9 9 9 and 3 master degree complete Anik की। तो अनिक की मास्टर डिग्री कब कंप्लीट हो गई? मई 2024 में। अब अपन देखते हैं सूरज की। सूरज ने स्प्रिंग में एडमिशन लिया था, ठीक है। तो सूरज क्या करते हैं, सूरज अपना पहला एग्जाम फेस करेंगे मई 2023 में। चूंकि इन्होंने भी RCL का इस्तेमाल किया है तो ये भी 3 क्रेडिट our लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम सूरज का फेस करेंगे दिसंबर में, दिसंबर 2023 में। अब ये भी 9 क्रेडिट our complete करेंगे, ठीक, 9 एंड 3। नेक्स्ट फिर सूरज आ गया है, इन्होंने फिर अगला एग्जाम दिया मई 2024 में, यहाँ इन्होंने फिर 9 क्रेडिट our complete किए। और नेक्स्ट आया और लास्ट दिसंबर 2024, यहाँ पर भी सूरज ने 9 क्रेडिट our लिए और इसी के साथ सूरज की भी मास्टर डिग्री कंप्लीट होती है। अब आप इन दोनों के टाइम को ध्यान से देखिए और समझिए क्या फ़र्क आ रहा है इन दोनों में। यहाँ पे 30 क्रेडिट our सूरज के भी कंप्लीट हो गए। अनिक अमेरिका कब आए? अनिक अमेरिका आए अगस्त में। इनकी जो मास्टर डिग्री कंप्लीट कब हो गई? मई में। यानी अमेरिका में अनिक कितने समय रुके? 21 मंथ्स, राइट, 21 मंथ्स रुके। और सूरज अमेरिका कब आए? सूरज अमेरिका आए जनवरी में, और इनकी मास्टर डिग्री कब कंप्लीट हुई? दिसंबर में। यानी अमेरिका में सूरज कितने समय रुके? सूरज रुके 24 मंथ्स, यानी एग्जैक्ट 2 साल सूरज वहां पे रुके। तो यानी सूरज को, क्योंकि उन्होंने स्प्रिंग में एडमिशन लिया था तो 3 महीने अमेरिका में ज़्यादा रुकने का समय ऑलरेडी मिल गया। तो ये है इसका सबसे पहला बेनिफिट, जब आप स्प्रिंग में एडमिशन लेते हैं तो आप 3 महीने ज़्यादा अमेरिका में वैसे ही रुकते हैं, ठीक है। अब जैसे ही अनिक की डिग्री कंप्लीट हुई मई में, तो अनिक की टाइम क्लॉक शुरू हो गई, जो मैंने आपको RCL वाले वीडियो में बताई थी कि उसकी क्लॉक चलना चालू। अब अनिक के पास 60 डेज हैं, 60 डेज के अंदर अंदर कोई कंपनी ढूंढ ले, वो जो RCL वाला वीडियो देखिएगा उसके लिए पूरा मेरा, ठीक है। यानी कुल मिला के मान के चलिए कि अब मई में 60 2 महीने और ऐड कर लीजिए, मई जून जुलाई 2 महीने और हैं, और ये दिसंबर के बाद जनवरी फरवरी ये 2 महीने अब सूरज के पास पूरे हैं। इसका जो पूरा ब्रीफ किया जाए तो ब्रीफ ये है कि जो भी स्प्रिंग में एडमिशन लेता है वो यूएस में लीगल तरीके से एक्टिव स्टेटस के ज़रिए भी 3 महीने एक्स्ट्रा बिता सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपने सिंपल कैलकुलेशन से आपने इस चीज़ को समझा। अब इसके और कौन से बेनिफिट होते हैं? क्या सिर्फ यही बेनिफिट है इसका? नहीं, ये सिर्फ इतना बेनिफिट नहीं है। अब अपन समझते हैं अनिक दास को और सूरज पटेल आगे कौन कौन किस किस तरीके के बेनिफिट में जाएंगे, ठीक है।
इन्हीं दोनों के बारे में अपन कंपैरिजन करते हैं। जैसा कि मैंने आपको आरसीएल वाले वीडियो में बताया था कि जब भी आप किसी देश में नए नए पहुंचते हैं तो बहुत वक्त आपका शुरुआती वक्त वहाँ की चीज़ों को समझने में काफ़ी खर्च हो जाता है, और जब तक आप सेटल होते हैं तब तक कई चीज़ें आपके हाथ से निकल जाती हैं अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं हो तो। अब अनिक पहुँचे थे अगस्त में। अगस्त में जब अनिक पहुँचे तब उनका काम क्या था कि भले ही उन्होंने आरसीएल का इस्तेमाल तो कर लिया, लेकिन नेक्स्ट सेमेस्टर की प्लानिंग के लिए अनिक के पास कितना समय आया, चलिए अब अपन ये देखते हैं। अगस्त में ये पहुंचे, 4 महीने की तैयारी करी, दिसंबर में अनिक ने एग्जाम दे दिया, दिसंबर में अनिक ने 3 क्रेडिट our complete कर लिए। एग्जाम जो फिनिश हो जाएंगे अनिक के लगभग 15 दिसंबर तक सारे एग्जाम्स फिनिश हो जाते हैं, ठीक है। 15 दिसंबर तक अनिक के सारे एग्जाम फिनिश हो चुके हैं। अब अनिक के पास नेक्स्ट जो सेमेस्टर की प्लानिंग के लिए कितना समय होता है अपन ये देखते हैं। नेक्स्ट सेमेस्टर में अनिक को अब रेगुलर तरीके से 9 क्रेडिट our लेना है। अब यहाँ पे अब वो कम नहीं ले सकता, उसे 9 क्रेडिट our लेना है। अब यानी और 15 दिन जो उसको बचे, जैसे कि 15 तारीख को एग्जाम खत्म हो गया, 15 दिन बचे दिसंबर के, क्योंकि स्प्रिंग के फर्स्ट सेमेस्टर से या मैक्सिमम सेकंड सेमेस्टर से स्प्रिंग क्लासेस स्टार्ट हो जाती है जनवरी में। तो यानी अनिक के पास कितना वक्त है नेक्स्ट प्लानिंग करने के लिए? ज़्यादा वक्त नहीं है। हार्डली अनिक के पास मैक्सिमम भी लेकर जाए तो 20 डेज़ हैं। अब 20 डेज़ में अनिक को ये तय करना है कि मुझे नेक्स्ट सेमेस्टर में कौन कौन से कोर्सेज लेने हैं, उनको पूरी तरीके से समझना है और पूरी तरह से बढ़ जाना है उनकी तैयारी करने के लिए। यानी फिर पैनिक क्रिएट हो गया। लेकिन उसी की जगह अगर सूरज की अगर अपन बात करें तो सूरज ने जनवरी में एडमिशन लिया, मई में उसने उसी तरीके से बिल्कुल अनिक की तरह से सिर्फ 3 क्रेडिट our का कोर्स कंप्लीट किया। लेकिन अब मई के बाद यानी 15 मई में जब उसके सारे एग्जाम फिनिश हो जाएंगे 15 मई को, अब ये रिलैक्स जोन में चला जाएगा बहुत समय तक, क्योंकि अब जो इसकी क्लासेस स्टार्ट होंगी वो स्टार्ट होंगी 20 अगस्त के बाद। 20 अगस्त के बाद इसका फॉल सेमेस्टर स्टार्ट होगा। अब 20 अगस्त तक अगर आप काउंट करो तो कितना समय है अब सूरज के पास? सूरज के पास 100 डेज हैं। अब 100 डेज तक सूरज के पास फ्री है, मतलब वो जो चाहे सोच सकता है, शांत दिमाग से अपनी प्लानिंग कर सकता है। मई में 5 दिन बहुत होते हैं, 15 मई को अगर एग्जाम खत्म हो गया ना तो 5 दिन के लिए अपने आप को अपार्टमेंट में बिल्कुल बंद कर लो, बिल्कुल फोकस्ड हो जाओ कि ये देखने बैठ जाओ सिर्फ वेबसाइट पे कि नेक्स्ट सेमेस्टर जो आने वाला है मुझे उसके लिए कौन से 3 कोर्सेज उठाने हैं। सिर्फ ये काम करो, 5 दिन सिर्फ इस चीज़ को दे दो। 15 मई से लेकर 20 मई तक का जो वक्त देना है सिर्फ इस चीज़ के लिए देना है कि मुझे नेक्स्ट सेमेस्टर में कौन से 3 कोर्स यानी 9 क्रेडिट our चुनने हैं, पूरा फोकस दे दो। अब मान लो 20 मई तक आपने ये प्लानिंग कर ली कि मुझे कौन कौन से कोर्सेज लेने, तो आपका एक विज़न कितना क्लियर हो गया। अब जब वो इतना विज़न जब क्लियर होता है तब जाहिर सी बात है आपके पास तैयारी के लिए ज़्यादा समय है, ज़्यादा क्लियरिटी है, तो जीपीए ज़्यादा गेन करने की कैपेबिलिटी सूरज में ज़्यादा आ जाएगी, क्योंकि वो उस कोर्स को पहले 3 महीने पहले से यानी 100 डेट पहले से ही वो तय कर चुका है कि मुझे नेक्स्ट सेमेस्टर में जाके क्या पढ़ना है।
अनिक के पास नहीं, अनिक के पास सिर्फ 15-20 दिन का समय अधिकतम, इतने में उसे तय करना है। और इस अनिक के पास 15-20 दिन भी नहीं है, उसकी वजह ये है क्योंकि इसको जो ब्रेक मिलेगा वो सारी सेलिब्रेशन वाला दिन होगा। ये 15 से 20 दिन से सेलिब्रेट होता रहता है यूएस यूनाइटेड स्टेट में। तो अनिक जाहिर सी बात है पहली बार अमेरिका जाएंगे तो उनको भी लगेगा चलो मैं भी इंजॉय कर लूँ, तो एक कॉन्टेम्पलेशन जोन में नहीं जा पाएंगे, खुद को आइसोलेट नहीं कर पाएंगे, ये भी इंजॉय करेंगे। जबकि मई के बाद जो समर सेशन आता है सब शांत हो जाता है, ठंडा पड़ा रहता है। तो सूरज होंगे 15 मई को एक फ्री होने के बाद बिल्कुल अपने अपार्टमेंट में डले होंगे और नेक्स्ट सेमेस्टर की प्लानिंग कर रहे होंगे। ओके, नेक्स्ट सेमेस्टर में मुझे क्या करना है, नेक्स्ट सेमेस्टर में मुझे ये 3 कोर्स उठाने हैं, और उसमें से ये भी पॉसिबल है कि एक कोर्स या 2 कोर्स की काफ़ी पढ़ाई वो इन 90 डेज में सेल्फ स्टडी के जरिए भी कर सकते हैं। अब सेल्फ स्टडी के जरिए करने का उन्हें क्या बेनिफिट मिला? उन्हें ये बेनिफिट मिला कि जब दिसंबर में उनके अगले एग्जाम्स होंगे तब इनकी चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे कि हाई जीपीए खींच सकते हैं। ये इनकी टारगेट बन जाएगा 3.2 3.4 के लगभग ये जीपीए खींचने की कैपेबिलिटी ले आएंगे अगर ये सीरियस पढ़ाई करते चले गए तो। दूसरा, जनवरी से लेके अगस्त तक सूरज फ्री है। जनवरी से सिर्फ एक कोर्स ही तो लेना है, जनवरी से लेके अगस्त तक यानी 8 महीने सिर्फ एक कोर्स लेके बैठे हुए हैं। और उसी की जगह इनके पास कितने कोर्स आ गए? इनके पास 4 कोर्स आ गए, ठीक है, उन्हीं 8 महीने में। तो ये कैलकुलेशन का फर्क है। बर्डन बढ़ गया, इन पे लोड पर ज़्यादा है, इन पर लोड कम है। तो जितना लोड कम रहेगा, लोड कम का रहेगा, लोड कम है इसका मतलब नहीं कि आप एंजॉय करने के लिए है ये लोड कम हो गया। कहने का मतलब है कि इसका फ़ायदा इस तरीके से उठा सकते हैं कि आप स्ट्रैटेजी बना लें कि अब आपको एग्जैक्टली करना क्या है। तो सूरज आप एक काम करिएगा, आप जैसे अगर आपने एडमिशन ले लिया स्प्रिंग में तो बाकी जो जितने 3 महीने जो मिले, 3 महीने में क्या करना है वही काम जो मैंने आरसीएल वाले वीडियो में बताया उसे जाके आप अच्छे से देख लीजिएगा। तो ये सारी चीज़ें मायने रखती हैं जो कि Spring Semester में ज़्यादा बेटर है, और फॉल में मेरा जो ओपिनियन है उस हिसाब से मुझे ये चीज़ें पसंद नहीं आती। कुछ चीज़ें और हैं जो फॉल में डिस्ट्रैक्टिव होती हैं। फॉल में जैसे क्या डिस्ट्रैक्टिव होता है, फॉल का जो ओरिएंटेशन होता है कई दिन चलता है, बहुत ज़्यादा दिन चलता है, और स्प्रिंग में जितने एडमिशन होते हैं वो फॉल के कंपैरिजन में लगभग 50% आधे होते हैं। तो एक सेलिब्रेशन का माहौल स्प्रिंग में कम होता है, फॉल में ज़्यादा होता है। अगर आप फोकस्ड पर्सन हैं या आप इस सिचुएशन पे अमेरिका जा रहे हैं कि आपको लग रहा है कि मैं थोड़ा सा भी मेरा दिमाग भटका तो मैं अपने संग कुछ बुरा कर जाऊंगा या मेरा एकेडमिक रिकॉर्ड बिगड़ जाएगा, मेरे जीपीए मेरा डाउन जा सकता है, तो ऐसे में आपके लिए स्प्रिंग बहुत अच्छा है। क्योंकि स्प्रिंग का जो भी पूरा यूनिवर्सिटी का माहौल रहता है इतना शांत रहता है कि सेलिब्रेशन नहीं होते, जो ओरिएंटेशन भी होंगे 1 या 2-3 दिन में निपट जाएंगे। जबकि कई बार फॉल के सेमेस्टर के जो ओरिएंटेशन प्रोग्राम होते हैं एक एक हफ्ते चलते हैं और ना जाने कितने तरीके की गेट टू गैदरिंग होती है, कॉफ़ी आवर्स होते हैं, दुनिया भर की चीज़ें चलती रहती हैं फॉल सेमेस्टर में। तो ये बेस्ट पार्ट है जब आप स्प्रिंग में एडमिशन लेते हैं। तो कोशिश कीजिएगा कि अगर आपको ये बात मेरी समझ में आती है और आपको लगता है कि स्प्रिंग में एडमिशन लेने से आपका हर तरीके से फ़ायदा है, तो आप स्प्रिंग में एडमिशन लीजिएगा और फॉल को अवॉइड करिएगा। कोई ज़्यादा प्रॉब्लम होती नहीं है, क्योंकि जब स्प्रिंग में ज़्यादा क्राउड नहीं होता तो आपके पास एक बहुत ज़्यादा वक्त होता है प्रोफेसर से पर्सनली इंटरेक्ट करने का, प्रोफेसर से भी मिल पाते हैं और बहुत शांत एनवायरनमेंट में सारी चीज़ें आप समझ पाते हैं। सारा खेल समय का है, सारा खेल फोकस होने का है कि आपको कौन सा एनवायरनमेंट ऐसा है जो आपको फोकस करने में मदद कर रहा है, कौन सा एनवायरनमेंट ऐसा है जो आपको डिस्ट्रैक्टिव लग रहा है कि मुझे डिस्ट्रैक्ट कर सकता है। इन सब चीज़ों पर बस आप ध्यान देते चलिए। तो मेरे हिसाब से Spring Semester हमेशा अच्छा होगा। Spring Semester में आप एडमिशन लीजिए, क्योंकि एक सेमेस्टर देते ही साथ आपका सीधे से 3 महीने का ब्रेक होता है और वो आपको चीज़ें समझने में बहुत मदद करता है। एनीवे, Spring Semester से रिलेटेड आपके मन में कोई और सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाके पूछ सकते हैं, और बाकी बातें मैं अपने आने वाली वीडियोस में आपको बताता रहूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।